Hello friends, fixed deposit की अगर बात करें तो इंडिया में ये सबसे पॉपुलर सेविंग ऑप्शन में से एक माना जाता है। चाहे आप इसे हम इंडियंस की आदत कहिए या फिर कुछ और। हम दरअसल जब भी FD में निवेश करते हैं तो नॉर्मली एक साल के लिए करते हैं और एक साल पूरा होने पर फिर से हम उसे अगले एक और साल के लिए इन्वेस्ट कर देते हैं। ऐसे में जाने अनजाने में हम अपना काफ़ी नुकसान कर लेते हैं। दरअसल अगर आप देखेंगे, बैंक हो या फिर पोस्ट ऑफिस, दोनों ही साल दर साल अपनी FD पर ब्याज दरें कम करते जा रहे हैं। ऐसे में अगर आप इनमें एक साल के लिए FD करते हैं और एक साल पूरा होने पर फिर से उसे अगले एक साल के लिए री इन्वेस्ट कर देते हैं, तो ऐसे में दूसरे साल FD पर आपको मिलने वाला ब्याज पहले साल के मुकाबले कम हो सकता है। पास्ट ट्रेंड्स को देखा जाए तो आप कह सकते हैं कि यह 100% कम ही होगा। ऐसे में अगर आप एक साथ लंबी अवधि के लिए FD में निवेश करते हैं तो ऐसा कर आप अपनी FD पर पहले के मुकाबले ज़्यादा ब्याज पा सकते हैं। इसको एक छोटे से उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए राम और श्याम ने साल 2017 में FD में एक लाख रुपए का निवेश किया, जहां उनको उस समय FD पर 8% का ब्याज मिल रहा था। राम ने एक साल के लिए निवेश किया और श्याम ने पाँच साल के लिए निवेश किया। साल 2018 में एक साल पूरा होने पर राम ने उसे दोबारा एक साल के लिए निवेश कर दिया, लेकिन साल 2018 आते आते FD पर मिलने वाली ब्याज दरें 8% से घटकर 7% हो गई। ऐसे में अगले साल राम को जो FD पर ब्याज मिलेगा वो 7% के हिसाब से होगा, ना कि 8% से, और आने वाले सालों में वो और कम हो जाएगा। क्योंकि श्याम ने साल 2017 में एक साथ लंबी अवधि के लिए निवेश किया था, तो अगले पाँच सालों तक उसको 8% के हिसाब से ब्याज मिलता रहेगा, जो कि राम के मुकाबले कहीं ज़्यादा होगा। तो दोस्तों, अगर आपको शॉर्ट टर्म में पैसा नहीं चाहिए तो हमेशा FD में एक साथ लंबी अवधि के लिए निवेश करें। ऐसा कर आप अपनी सेम FD पर ज़्यादा ब्याज पा सकते हैं। आशा करता हूं आपके लिए जानकारी महत्वपूर्ण साबित हो। ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए आप मेरे चैनल ShortNcrisp को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching the video.